तो magnetic field at the center of current carrying circular loop, एक circular loop है, circular loop जैसे हमने मानिया ये है, बार-बार हम दिखाते हैं बताते तो ये मेरी नहीं है, पहले हम लोग चुड़ा-उडा पहनते थे, मिला गए ते, गोले आये, आप तो नहीं पहनते हैं, तो ये इसमें current flow रही है, ठीक है, तो इसके center पे कितना magnetic field होगा, इसकी हम बात करेंगे, तो इसको रखे कैसे, तो हम इस प्रकार से इसको रखेंगे, ऐसे, 3D diagram के हिसाब से, अब ऐसे तो बन नहीं सकता, बन जाएगा, नहीं बन सकता, ना, आर्टिस्ट होते होते हैं, देखा यह बात है, पेंट ब्रस से बनाते हैं, यह तो यह माल में नहीं था, यह, वा, थेंक्यू, सिंग साब, आपने, और यह चुटका कहांगा ठाकुर, देखो जान से, यह एक circular loop है, सर साउधान, और इसमें current flow हो रही है, ऐसे आपने यहाँ पर, ऐसे इसको current दिया होगा, यह current इसमें फ्लो हो रही है, तो इसके center पे आपको magnetic field निकालना है, तो पहले तो इसके diagram लाएंगे, कि suppose I is the current, I current is flowing in this loop, and radius of this loop is R, and at the center magnetic field is required, ठीक है, जोना समझे की कोशिच करिएगा, तो हम इसमें बायो सिवर्स ला ही लगाएंगे, को अभी बायो सिवर्स ही ला लग रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस coil का बहुत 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 इसमाल portion एक लेंगे, चोटा सा, अब इतना चोटा लेंगे कि इसमें दिखेगा ही नहीं क्या लेगे, तो थोड़ा सा दिखाने के लिए हम इसको बड़ा ले ले रहे हैं, हमने एक current element लिया, DL, ठीक है, और इसको कहां से मिला दिया, यह दूरी कितनी है, आर, अभी मैं direction magnetic field के नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, अब बताईए, यह जो आर है और DL है, इसके बीच angle कितना होगा, कुस होगा थीटा उटा, जी नहीं, जब आप कोई circle लेंगे, और बहुत small portion ले रहे हो, तो यह tangent है एक तरीके स होगा है, और tangent का radius के साथ कितना angle होता है, 90 होता है, तो यह angle कितना होगा, यह angle होगा, 90, ठीक है, तो हम magnetic field at the center due to this small length, यह current element निकालेंगे, ठीक है, magnetic field, m field लिख दे, m field, add the center, यह center है कि enter लिख रहे हैं, यह कई सा center है, add the center due to small current element, current element, ideal, current element लिखा तो ideal लिख देंगे, और small length element लिखेंगे, तो ideal लिख देंगे, ठीक है, इसकी वज़े से magnetic field निकालते हैं, db, तो क्या होगा, mu naught upon 4 pi i dl sin 90 upon r square, यह दो होगा न, तो db is equal to mu naught upon 4 pi i dl upon r square, यह magnetic field किसकी वज़े से निकला, इस ideal element की वज़े से निकला, पर समय लिजे पहले, फिर छोटा सा dl लिया, फिर उसके लिए वही ची निकलेगी, फिर छोटा सा dl लिया, इस प्रिकार से बहुत सारे इसको, हम क्या करेंगे, इस circle loop को, छोटे छोटे dl, dl, dl में break कर देंगे, ठीक है, तो आई तो समय सेम रहेगा न, और सबको उठाके, एड कर देंगे, तो जब net magnetic field निकालेंगे, net magnetic field, add the center, due to, entire coil, entire coil, इस पूरे coil की जैसे, जब net magnetic field निकालोगे, तो क्या करोगे, इसको integrate कर दो, या तो इस पे sigma लगा तो, mu naught upon 4 pi, i, dl upon r square, समझ में आई बात, अब actually sigma operate किस पे होगा, sigma किसका हो रहा है, dl का हो रहा है न, वैश sigma किसका होगा, छोटे पार्ट का ही तो सम करोगे आप, तो यानि किस sigma किस पे लगेगा, तो यह हो जाएगा, b is equal to mu naught upon 4 pi, i upon r square, सिग्मा डियल, सिग्मा डियल का मतलब क्या होता है, यह पूरी लेंद का सम, और पूरी लेंद कितनी है यह, 2 pi r है, तो यह हो जाएगा आपका, mu naught upon 4 pi, i upon r square into 2 pi r, तो 2 pi से 4 pi कर जाएगा, r से r कर जाएगा, उपर क्या आएगा, mu naught i upon 2 r, यह magnetic field at the center of this loop है, ठीक है, अब देखो दियान से, एक मिनट बाई, बहुत जलबाजी मिनट रहा करी है, अगर इसमें बहुत सारे coil में turn है, तो जितने turn करोगे, उतनी ज़्यादा current, flow होगी, और जितनी ज़्यादा current होगी, उतना ही ज़्यादा strong magnetic field होगा, तो if there are n turn, तो magnetic field कितना हो जाएगा, mu naught ni upon 2 r, तो यह net magnetic field का formula at the center अब मैं direction की बात कर लेता हूँ, जुरा साउधान, direction center पे होगा कैसा, देखो द्यान से, मैं इस coil को इस तरह रखता हूँ, यह current ऐसे flow हो रही है, अब देखो, इस coil का छोटा सा एक part है यह, magnetic field निकाले तरीका हमने क्या कहा था, कि जिधर current फोर है उधर आप, अपना अंग उठा करिए, अंग उठा हो गया, ठीक है, और इस coil को पकड़िए ऐसे, तो magnetic field ऐसे घुम के आएगा ना, ऐसे, नहीं आएगा, हर तरफ ऐसे घुमेगा magnetic field, ठीक है, अब जा देखे, दूरी सेंटर पे magnetic field ऐसे गया, और ऐसे turn हो जाएगा, इधर आईए, सेंटर पे magnetic field गया और ऐसे turn हो गया, ठीक है, तो सब तरफ से, सेंटर पे जाएगा magnetic field, और जा के अपनी तरफ, turn हो जाएगा, जैसे turn होने लगे, वैसे उसे चोटिया बांदो, पकड़ लो है, नहीं गुमने पड़ेगा, उपर की तरफ, सब्सक्राइबाद नहीं आई, ऐसे दिखेगा, बाद में वो इस coil को इस प्रकार से change हो जाएगा, इधर जाओगे तो ऐसे turn होगा, इधर जाओगे तो ऐसे turn होगा, ठीक है, लेकिन सेंटर पे जैसे वो, सेंटर पे इस प्रकार से magnetic field जाए, हर along the axis of current carrying circular loop, वह आप कहेंगे, आपने यहाँ भी सी बना देते, यह जो तीसरा सी है ना, इगर बड़ा है, conductor भी हो सकता है, circular भी हो सकता है, coil भी हो सकती है, तो हमने current carrying circular loop करे, इसका मतलब समझेगा, अभी क्या हो रहा था, कि जो current carrying loop हो रही थी, हो रही थी, हो रहा था, उसके center भी field आप निकाल लेते हैं, अभी क्या हुआ, यह current carrying loop है, यह इसके axis है, इसके axis पर कहीं पर यह point है, यहाँ लास्ट में यहाँ पर, यहाँ magnetic field निकालना है, ठीक है, तो पहले इस loop को बनाया जाए, अब loop को ऐसे 3D type को बनाना पड़ेगा, ठीक है, तो 3D तो बाच पर जी बनाने से रहें, तो हमने कहा यह एक loop है, खड़ा loop बनाया दिया हमने, ठीक है, यह एक loop है, ठीक है, तो ठीक है, एक book में loop बनी थी ऐसी, यह loop है, और उसमें यह बना था और यह बना था, ठीक है, master ने कहा एक गलत है, यह loop थोड़े है, यह loop ही है, यह loop को ऐसे रखा गया है जिसका ये पार्ट आप देख रहे हो ठीक है ऐसे बनाए गया हाँ इसका वताँ ये करिंट अंदर जा रही है और बाहर ऐसे निकल रही है ये लूप ऐसे बना हुआ है तो लूप ही है लेकिन आप मास्टर को नहीं दिखा वहाँ पर तो लड़कों ने बताया मैगनेटिक फिल्ड निकालनी है यहाँ पर है न कहीं पर भी अलेक्रिक फिल्ड के लिए ये प्रूफ है वो हमने कराया नहीं था चुक्कि उस लेबस में नहीं था इसलिए नहीं कराया था कभी बीच में करा देंगे उसको है ना और अब जड़ा देखे ध्यान से कैसे मैगनेटिक फिल्ड निकाला जाएगा ये लूप जो हमने बनाया है वो ऐसे बनाया है ध्यान लखेगा हमने इसलिए दोग़ ऐसे बनाया था ऐसे ये बाहर निकल के आ रहा है तो ये समझे जाएगा कि करेंट ऐसे जाकर के और ऐसे बाहर निकल लई है ना यानि यू समझेए कि करेंट ऐसे बाहर निकल लई है यानि यहां पर करेंट कैसे है दूर बनाया नहीं मुना कन्फूजन हो जाएगा यहां पर करेंट हम बाहर निकाल लए है और यहां current अंदर जा रही है ठीक है और यह current हमने ऐसे flow करा दी diagram सौन में आएक नहीं आए पहले diagram की बात कर लेते है और इस loop की radius हमने मान ली A इस loop की radius हमने मान ली है A ठीक अब जड़ा समझेगा हमने क्या किया इस loop का एक छोटा सा length element लिया deal यह ideal current element है और इससे इसको मिला दिया और यह हमने मान लिया है R अब बताईए यह जो element है यह center इसका यह center है यह element है यह line की चीए इसके पूँ कितना angle है 90 degree कैसे देखो यह element है जो चूड़ी बड़ी वाली होने चूड़ा पूतना राच्छसी की कोई हाथ वाथ की कैसी कोई मिल जाती है तनी बड़ी चूड़ी ले करके आथे ठीक होतना बड़ा देखो यह छोटा सा part इसका लो यह इसका access हुआ जा करके जो यह वाला हम दिखा रहे है यह आपने छोटा part लिया है 90 हो गया तो मैं क्या करूँगा इस छोटे से current element की वज़े से इस point पे magnetic field निकाल ला हूँ ठीक है direction हम बात में बात करते है magnetic field at peak सब कुछ direction का ही यहाँ दरो मजा रहे at peak due to small current element current element ideal तो इसका नाम रखा db क्या होगा mu not upon 4 pi ideal sin 90 upon कहे कह स्कुएर r कह स्कुएर आपको तो x के टम मिलाना है r तो बात में गायब करना पड़ेगा लेकिन फिलाहल तो r square आई रहा है अच्छा आप इसकी direction निकाल लेते है करेंट बाहर आ रही है ना आप क्योंके हमारी height लंबी नहीं नियमता है कि स्टूल डालके मिस्विए ऐसे खड़े हो जाते यहां बनाते तो ज़्यादा जुकना पड़ता है देखो current बाहर आ रही है ना current कि तरब आप क्या करेंगे अपने दाये हाथ का अंग उठा देखो यह बाहर current आ रही है इस प्रकार से मैं इस coil को रख रहा हूँ देखें इधर देखेंगे वह अंग उठा अपना बाद बन कर रहा है यह बाहर current आ रही है हमने इधर अंग उठा कर दिया और यह point आपने लिया था ऐसे अपने हथेली कर दी तो current किदर जा रही है magnetic field किदर जा रहा है इस हाथेली के perpendicular तो आपकी हाथेली एक्चुली जाएगी किदर इधर जाएगी ना आपकी हाथेली current बाहर आ रही है और आपने आपनी हाथेली ऐसे रखा हुआ है तो magnetic field इस line के perpendicular होगा ना यह समझ में बात आई कि नहीं आई इस line के perpendicular देखिया आप direction इस line के नहीं है यह जो line आपने खीची है ना आपकी हाथेली इस line के paddle है ऐसे तो इस हाथेली के perpendicular है ना तो आप ज़रा समझने की कोशिश करिए यह current यहाँ पर आई है और इधर अंदर इंट्री कर रही है तो इधर भी अगर मैं छोटा सा part ले लेता अगर इधर लेता ideal और यहाँ से इसको मिलाता ठीक है तो magnetic field तो इतने होता फर्मलाद ही होता ना आपका और direction क्या होती अब current किदर जा रही है अंदर तो आपका अंगुठा अंदर तरफ है और हाथेली स्लाइन की तरफ है तो magnetic field हाथेली के फिर पर प्रिनिकुलर तो आप किदर आज जाएगा इधर होगा नहीं होगा इसे तो दोनों तरफ magnetic field सुन में आ गया इधर दो और इधर तो दो ही end हम ले रहे हैं अब ज़रा समझने की कुछ को तो इसको calculate कर लेते हैं db is equal to mu naught upon 4 pi ideal upon r square अब साउधान अब ये तो आपने एक छोटा सा part लिया है न इस प्रिकार से सब को add करना पड़ेगा अब ज़रा एक diagram में थोड़ा सा amendment हम करेंगे देखो ध्यान से हमने इस angle को माना alpha दो ध्यान समझेगा तो ये angle भी alpha होगा नहीं होगा और हमने ये जो line आपकी axis है न इसके perpendicular एक line खीची अब देखो ध्यान से साउधान इस line के perpendicular ये है और इस line के perpendicular ये है यानि कि ये perpendicular और जब ये alpha angle घुमेगा तो ये भी alpha घुम जाएगा ना तो अगर मैं कहूँ कि ये angle भी alpha होगा तो चलेगा नहीं समझे देखो ध्यान से ये line ऐसे है और इसके ये normal है ठीक है और बात में ये line घुम गई ऐसे alpha angle से तो normal भी घुम जाएगा alpha angle से अगर ये 90 degree है और ये वाली जो line है इसको alpha से घुम आओगे तो perpendicular भी घुमेगा नहीं घुमेगा तो ये angle भी alpha होगा और नहीं होगा diagram clear हुआ तो ये angle भी alpha होगा अब ज़रा ऊपर का जो ideal लिया है उसका जो db है उसका ये वाला component देखो कितना होगा db, sine या cause vertical है ये generally vertical तो sine हम पढ़ते है लेकि alpha से लगा हुआ component क्या होता है cause तो ये हो जाएगा db, cause alpha और perpendicular क्या हो जाएगा db, sine alpha और ये भी नीचे तरफ क्या आएगा db, cause alpha इधर क्या होगा db, sine alpha ठीक है, अब देखो ये db, cause alpha और ये db, cause alpha दोनों equal and तो इनका जो resultant क्या हो जाएगा 0, अब देखो ये coil आप ले रहे हैं ठीक है, ये छोटा सा end देख रहे हैं इसकी वज़े से magnetic field db, cause alpha और इसके बिलकुल opposite db, cause alpha cancel हो गए हो गए, यहाँ पर जो लोगे db, cause alpha, यहाँ पर db, cause alpha cancel हो जाएगे, तो पूरी coil की वज़े से magnetic field का cause component क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा, और sign component उठाके add हो जाएगा भाई देखे, ये coil है ये आप हत्यली रख रहे हैं बार-बार, ऐसे हंथेली एक इधा रख रहे हैं एक इधा रख रहे हैं, दोरों एक सार रख नहीं चकते हैं पकड़ में नहीं आएगा, अरे ठीक है हाँ, तीन हंथेली होती teacher के तीन हाथ, ऐसे एक ऐसे पकड़ता एक ऐसे जेफ़ाड डलियक तरिके के और इसमें जो cause component है, वो एक इधर है तीक है, और इसका इधर है तो cause component कैसे हो गए cancel हो गए, सब तरफ से and sign component उठाके, लिए इक ही direction में है, तो net magnetic field निकालने के लिए क्या करो गए इस db sin alpha को उठाके प्लस कर दो, सुन्वेगा ही बात नहीं, नहीं आई, तो magnetic field, net magnetic field, net न लिखो, magnetic field at P, due to entire coil, entire coil, V, तो इसी को integrate कर दो, किसको, db, sin, alpha को integrate कर दो, चले यहां तर पहुंचिए पहले आप, इस loop को मोटा ना बनाईए, मोटा बनाऊगे तो यह circle बन जाएगा ना, इसको बिल्कुल ऐसे बनाऊ ऐसे बिल्कुल, इतना पतला बनाऊगे, अब का बता है, उससे पतला हो ना, ऐसे बनाऊगे, ख़ड़ा हुआ है, अब चुकि तो यहिसमा नाम क्या लिकाता है, क्लोज क्या रिखा रिखाता है ईसमा घ्यक, छोजमा मानग चलो कि सिक्वाह कीज़ें कोई इसमि जादी को इसलिफ्लाब लगा हो जाता है, थिक है, जैसे इस firm 12 को, है खर किया acceptance. और हिआगे, सटैन्डर्ड क्या होता है, सब्सक्राइब तो वही यहां पर भी होगा कि थोड़ा सिग्मा लगाने बजाए थोड़ा स्टेंडर्ड कर दो इसको क्या लग दो इंट्रिगल कर दो अब देखो ध्यान से डी बी की वैलू हमने क्या बताई है म्यू नॉट अपान फोर पाई आई अपान आर स्कुर यही है था है और कुछ था आईडियल और साइन्ट अलफा की वैलू यहां क्या निकलेगी ए अपान आर भाई आपने यहां से देखे यह 90 डिग्री आपना है ना यह चीज तो यह हो जाएगा परपेंडिकल अपान हैपने वजह क्या अचा इसमें इंटेगल किस का होना है क्यवल डियल का और सब बाहर लिए आउ तो हो जाएगा मीव नॉनौ अट पान फोर पाई आई एअपान आर क्यूब और इंटेगल किसका हम करेंगी डियल का क्या आर के बारे में करें उसकी रेडियस आपको मालूम है तो आपको AB मिलाना पड़ेगा तो एर को आर को तो वैस सापको x square कि power 3 है ना तो ऐसा करते हैं ये अंडरूड हट जाएगा तो power क्या चढ़ जाएगी इसके उपर 3 by 2 अच्छा डील का ये कितना होगा total 2 pi ये डील का integral करोगे तो पूरा circumference आएगा ना ये कितना हो जाएगा 2 pi a अब कट्टम पिट्टम किया जाए तो देखो 2 pi से तो पूरा cancel हो जाएगा ये तो उपर क्या आएगा आएगा mu naught i a square upon 2 a square plus x squared power 3 by 2 ये magnetic field का छोटा सा formula निकला हुआ ठीक है ये कब निकला है जबकि i current is flowing in the coil ठीक है अगर there are n turns तो जितने turn करोगे तो इतने कुना current बढ़ जाएगी तो आप लिखेंगी if there are n turns if there are n turns in the coil अगर coil में n turns है तो b की value क्या निकलेगी ये ही formula दुबारा लिख दीजेगा कि वहाँ पर n times current हो जाएगी तो क्या जाएगा mu naught capital n लिको अच्छा लगेगा तो दिखेगा जाना ni a square upon 2 a square plus x square to power 3 by 2 तो ये आपका magnetic field on the axis of a coil है axis पर है जाने center नहीं है axis पर है नोट करिए अब देखिए इसमें एक special case ले लिजेगा इदर देखिए special case अगर ये point खिसक करके जो p point है ना ये खिसक करके o center पर आ जाए तो x कितना हो जाएगा zero ये आप लिखेंगे if p is at the center at the center तो x की value क्या हो जाएगी zero तो equation one में x का मान क्या रख दो zero कर दो तो by equation one b कितना निकलेगा mu naught n i a square upon two यहाँ a cube हो जाएगा a square की power c by two है तो a cube आएगा ना बाते मत किया करें ठीक है और ये मत अपने आपको चालांक समझा करो कि तुम जब बात करतों सामने वाला चूतिया है जब तुम पैदा नहीं होगे तब से सामने वाला जितनी तुमारे अंदर चालांकी अभी होई होगी उतनी तो हमारी रोज गिर जाती है ऐसे चरक जाती है एक a square से कर जाएगा तो b is equal to क्या हो जाएगा mu naught n i upon two a अभी ध्यान से समझेगा center of magnetic center of the coil पे magnetic फिल यहीं तो आपने proof किया इसके पहले वही proof है अब आप कहेंगे यह हम कैसे समझें कि यह वाला हमको proof करना है कि पहले वाला करना है इस वाले case में वो आप से कहेंगे कि find the magnetic field due to a current carrying coil on the axis of the coil hence find the magnetic field at the center तो hence find the magnetic field at the center मतलब you have to utilize this formula for finding the magnetic field at the center वो आप वहाँ पर जिरो रखेंगे ठीक है अब देखो center पे जब निकालोगे magnetic field तरक से जहीत होगी आपकी magnetic field की नहीं होगी आज इस coil को सिधा कर दो इस coil को जो टैसे की ऐसे सिधा कर दीजे तो magnetic field कि इधर हो जाएगी उपर की तरफ तो वहीं थमने बताया था आपको ठीक है तो समझ में आई बात कैसा proof लगाई है बड़ा smart proof है है खतलनाग नहीं है smart है ऐसा ही electric field भी निकलेगा ठीक है इसको note करिए